मैं सीलू सिर्वास्तो आज आप लोगों को लाइच जुह के बारे में बताएंगे कि यह जो है तुचा पर हो जाता है तो किस तरह से जानवर देखने में लगता है इस से प्रभाविश जानवर किस तरह का हो जाता है और इसके बचाओ के लिए क्या करें तो जूएं क्या है यह बाहर पड़ जीवी होते हैं उपर के तचापर रहते हैं और यह रंग में भूरे अथवा काले होते हैं प्रभाविक जानवर के प्रकार के अनुसार ही इसका आकार आकिरत तदारंग बदलता रहता है और यह तचापर यह बालों के अंदर रहते हैं यह चमड़ा खाकर और खुन चूसकर ही जीवित रहते हैं यह जूएं और यह बालों में सफेद अंडे देते हैं यह कमजोर और पतले जानवर में अधिक होते हैं सामानता अधिक प्रभावित करते हैं अच्छा आप देखते हैं कि कौन से जानवर जुए से प्रभावित होते हैं तो इससे प्रभावित होता है गाय, भैस, भेड, पकरी, गोड़ा, सुगर, मुर्गा, मुर्गी और सभी जानवर जुए से प्रभावित होते हैं और अब देखें हम इसको कैसे पहचानेंगे कि यह जो है जानवर में है तो जानवर कैसा देखने में लगता है तो इससे प्रभावी जानवर अकसर दूबले पतले होते हैं और बाल पतले रफ होते हैं जुएं और इनके अंडे बालों में और तचा के अंदर देखे जाते है और इससे परवावी जानवर तोरित तोर पर खुजलाते रहते हैं अब देखते हैं कि इसकी अगर हो जाता है तो इससे बचाओ के लिए क्या करें तो बहुत सारे जानवरों को एक सेड में रखें और भीड़ भार से बचाएं भीड़ को साफ रखें तथा उसमें धूप भा आती है उसको लेले और घरेलो उपचार में जो ए घरेलो नि जो है तमबाकु के घोल से जानवरों की तोःचा को ठीक से मैले और ये काम हफते में चार बार करें तंबाकू का गोल बना ले कटोरी में और उसको एक एक बाल अटा करके और उसको जो है लगाएं तो इससे जो है खतम हो जाते हैं और यह काम हथते में चार बार करना चाहिए तो यह हैं जो हैं अगर पड़ जाते हैं बाय तो चापे तो इस से रुख धाम के लिए